हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह बताने वालों कि कैसे आप अपने Vivo X70 Pro Android मॉयल फोन में आप जो है इसे आपको सेलेक्ट करना है इसके अगले पेज में आपको नीचे यह option मिल जाएगा आप देखिए सेटिंग कैसे काम करेगी डिसेवल होने के बाद आप कभी भी जो है स्क्रीन शॉट लेंगे ना तो आपका जो स्क्रीन शॉट आ जाएगा और पेज यहीं से गायब हो जाएगा पहली की तरह आपका नीचे की साइट स्क्रीन शॉट का पेज फ्लोट नहीं करे पहले तो यह सेटिंग कैसे काम गरते हैं, अब में आपको जोंगने के शॉट कट तरीका भी बता देता हूँ इसके आपको क्रना है क्या होगा, मूवायल फून का सर्टिंग कंण करिए setting page में आपको सबसे उपर यह option मिलता search icon का इसे आपको select करना है और यहाँ पर आपको search bar में setting का name आपको type करना screenshot floating window ठीक है तो आपको जो है नीचे की side option show हो जाएगा screenshot floating window का यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब कभी भी आप search bar में सबसे उपर यह search bar में setting का name आप type करेंगे तो यहाँ पर आपको spelling mistake नहीं करनी है अगर आप यहाँ पर spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे की side यह option दिखाई नहीं देगा इस बात का भी आपको धियान रखना है ठीक है तो चलिए वीडियो को आपके continue करते हैं जब यह option नीचे show हो जाएगा तो इससे select करना है इससे क्या होता है आपको mobile phone आपको directly setting page में लेकर आ जाता है और नीचे की side आपको यह option मिल जाता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया है setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में